जी हां, नमस्कार साथियों, एक और बड़ी खबर श्री गंगानगर जिले से मिल रही है। जिले के सेंट्रल जेल में जीवन भर की सजा काट रहे एक आरोपी का ढाई वर्षीय लड़का एक मौके पर ही भगवान को प्यारा हो गया। दरअसल इस मामले में सोमवार को ओपन जेल में सांस लेने में कठिनाइयों का सामना करना पड़ा और इस वारदात को अंजाम मिला है। दरअसल आरोपी का परिवार सहित इसमें रह रहे थे, ये करीब ग्यारह माह से रह रहा था। परिवार में चार सदस्य बताए जा रहे हैं। वहीं आपको बता दें कि बंदी दिनेश शाह बिहार के समस्तीपुर जिले के पलकपुरा का रहने वाला है। उसे एक आरोप में उनतीस सितंबर दो हज़ार पंद्रह को श्री गंगानगर जेल लाया गया। वर्ष 2020 तक उसका चाल चलन ठीक पाए जाने पर उसे 18 दिसंबर 2020 को नरसिंहपुरा मांझूवास के जेल ओपन में भेज दिया गया। रविवार रात अपने परिवार के साथ जेल के अंदर ही बने कमरे में सो रहा था। उसने सर्दी के कारण रात को अंगीठी जलाई और कमरा बंद कर लिया। कमरा बंद होने के कारण कमरे में धुआं धुआं हो गए और इस वारदात को अंजाम मिला है, जिसमें ढाई वर्षीय लड़का मौके पर ही भगवान को प्यारा हो गया। वहीं सुबह होने के चलते पुलिस कर्मचारियों द्वारा दिनेश के परिवार के सदस्य देर तक नहीं उठे तो उसे कर्मचारियों ने इसकी जानकारी ली। इसे कमरे का दरवाजा खोलकर किसी तरह से तीनों को देखा तो बेसुध हालत में पाए जाने के चलते उन्हें अस्प-, सरकारी अस्पताल लाया गया, जहां डॉक्टर ने दिनेश के बेटे सुगम को लेकर घोषित कर दिया गया। वहीं आरोपी दिनेश शाह को गांव नरसिंहपुरा मांझुवास स्थित गौशाला में चल रहे खुला बंदी शिविर में शिफ्ट किया गया था। जेल सुप्रिटेंडेंट मोहिउद्दीन पठान ने बताया कि इसमें आरोपी को एक मामले में छह साल पहले 2015 में श्रीगंगानगर जेल लाया गया। वर्ष 2020 में उसे खुला बंदी शिविर में शिफ्ट करने के बाद वहीं पर काम करता था। इसी के चलते इस वारदात को अंजाम मिला है। सो दोस्तों, आगे पुलिस प्रशासन द्वारा कार्रवाई की जा रही है। सो दोस्तों, प्रदेश भर की नई ताज़ा अपडेट के लिए बने रहिए चैनल से। अगर आप चैनल से नए जुड़े हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जय हिंद दोस्तों।